जहिन साथियों डॉक्टर संग्राम पटिल बोल रहा हूँ इंगलेंड से साथियों अभी अभी हिंडनबर्ग की 20 हिंडनबर्ग 2.0 रिपोर्ट आई है और उसमें ये कहा गया है कि हमारी सेक्यूरिटी एक्स्चेंज बोर्ड आफ इंडिया की जो चेर्मन है माधवी पुरी बुच ये मैडम ने आदानी के साथ कनेक्शन किया है आदानी की कमपनीस के साथ और ये जो गोटाला हिंडनबर्ग 1.0 में जो एक्सपोज हुआ था उसमें ये माधवी मैडम भी कल्परिट है ऐसा उसमें अभी एक्सपोस किया है तो ये जो क्रोनालाजी है ये शॉर्ट में समझेगा ये बहुत शॉर्ट वीडियो है और शेर किजेगा स्टॉक मार्केट में जो है स्टॉक मार्केट हमारा इंडिया का उसको कोन नियंत्रित करता है तो इसको सेवी नियंत्रित करती है Security Exchange Board of India और इसका चेर्मन को ने मादवी पुरी बुब इसको चेर्मन किसने बना है विश्वगुरु मोधिसेट सेवी की चेर्मन ने कहा पर पैसा लगाया है 10 मिलियन डॉलर तो यह आदानी की जो घोटाला करने वाली जो कमपनिया है उन में यह अभी Hindenburg 2.0 में एक्पोज हुआ है और स्टॉक मार्केट में घोटाला किसने किया है आदानी की कमपनियों ने मादवी मैडम ने पैसा लगाया है आदानी की घोटाला करने वाली कमपनियों में आदानी ने स्टॉक मार्केट में घोटाला किया है मादवी मैडम की नियुक्ती जो है यह मोधी जी ने किया है आदानी यह मोधी जी का फ्रेंड है मोधी को लांच नाशनल लेवल पर आदानी ने किया है अब आदानी का जो घोटाला हो गया उसमें सुप्रीम कोड के आदेश से जो जाच हुई वो किसने की से भी ने मतलब ये माधुमी मैडम जो है इन्होंने आदानी की जाच की इन्होंने सुप्रीम कोड में आदानी को क्लिंचिक दे दी नॉवेंबर 2023 में और कहा कि ये जाच किसी भी दिशा में नहीं जा रही है दिशाइन हो रही है इसमें आदानी का कोई रोल नहीं आता है और इस सारे गोटाले में किसका फाइदा हुआ आदानी का फाइदा हुआ नुकसान किसका हुआ जिन लोगों ने आदानी के कमपनी के शेर खरीदे इस ग कितने का बांबू लगा दिया आदानी ने भारत के लोगों को आठ लाख पचास हजार करोड का ये मिडल क्लास हाइर अधानी के कमपनी में क्योंकि उनके रेट जो ते वो बढ़ाए जा रहे था अर्टिपिशली तो लोगों ने इस आसा से इसमें पैसा लगाया कि हमारा भी पैसा बढ़ जाएगा ये आठ लाख पचास हजार करोड आदानी ने कमाया और इसमें कोन-कोन है तो मोदी ने ये मादवी माडम को नियत किया मादवी माडम ने खुद इसमें पैसा लगाया है ये जो बोगस कमपनी आए फोरें की और इसने ही मादवी माडम ने ही आदान तो यह समझी गएगा connection क्या है तो इसमें रावुल गांधी ने जो पिछले बार 2019 में election में जो प्रचार किया था कि चवकिदार ही चोर है ये बात आपके समझ में आ जाएगी तो ये share किजेगा वीडियो जाहिन सातियो